नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल SECRET OF LIFE पे। आज की वीडियो धनु राशि के लिए जुलाई 2023 का rashifal लेकर के मैं आया हूं। देखिए, अगर आप धनु राशि के हैं तो इस वीडियो में हेल्थ की बात करेंगे, करियर की बात करेंगे, लव लाइफ, मैरिज लाइफ की बात करेंगे, भाग्य की बात करेंगे और फिनांस की बात करेंगे। इन सब चीज़ों में क्या पॉसिबिलिटीज़ आपके लिए बन रही हैं ग्रह गोचरीय व्यवस्था से, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पह-, उससे पहले देखिए, अगर आप धनु राशि के हैं तो आप अभी साढ़े साती से बाहर निकले हैं कुछ समय पहले ही, चार पाँच महीना पहले, और अभी भी चीज़ें आपके लिए ग्रो नहीं कर पा रही। आपके लिए सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि वक्त आपका, वक्त जो होता है वो कहीं भी कभी भी बदल सकता है। वक्त कभी भी और कहीं भी बदल सकता है, लेकिन जो चीज़ नहीं बदलना चाहिए वो है आपका खुद में विश्वास और ईश्वर में विश्वास। ये दो चीज़ आपकी नहीं बदलनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये संसार परिवर्तनशील है। जब संसार ही परिवर्तनशील है तो बुरा समय भी हमेशा के लिए कैसे रह सकता है, इस चीज़ को समझिएगा। इसकी आपको आवश्यकता है अभी समझने की। इस पर हम बात करेंगे जुलाई rashifal बताने के बाद थोड़ा सा डिटेल में। आप पहले जुलाई rashifal को देखिएगा। सबसे पहले देखिए, बात करूं हेल्थ की। हेल्थ में गुरु आपके लग्नेश होकर के फिफ्थ हाउस में बैठे हैं, राहु के साथ हैं, लेकिन गुरु अब पावर में आ गए हैं। 13 डिग्री पे गुरु आ चुके हैं और 6 डिग्री पे अभी राहु चल रहे हैं। तो राहु का प्रभाव से अभी गुरु का प्रभाव बढ़ा है। गुरु की दृष्टि लग्न पर है। राहु की थोड़ी सी रेमेडीज करिएगा, स्थिति जो है हेल्थ को लेकर के अच्छी दिखाई दे रही है। शनि भी वक्री हो रहे हैं और सूर्य 1 से 16 जुलाई तक लग्न को देखेंगे। यहां से जो सूर्य देखेंगे आपके भाग्य से होकर के, ये एनर्जी, एनर्जी लेवल आपका ज्यादा अच्छा रखेंगे और आपका भाग्य को बेहतर करने का ध्यान भी आपके लिए बेहतर रहेगा। तो हेल्थ को लेकर के ये सब चीजें आपके लिए ठीक दिख रही हैं। थोड़ा सा राहु के लिए आप रेमेडीज करते रहिएगा, वो भी रेमेडीज मैं बता दूंगा लास्ट में। उसके बाद देखिए भाग्य, हेल्थ के बाद बात करता हूं भाग्य की। भाग्य को लेकर के जो भाग्य का पोजीशन है, भाग्य सूर्य आपका मिथुन राशि में 1 से 16 जुलाई तक सेवंथ हाउस में रहेगा और फिर 17 जुलाई से ये 18 जुलाई से ये यहां चला जाएगा, कर्क राशि में रहेगा। यहां पर बैठा सूर्य त्रिकोण का लॉर्ड होकर केंद्र में आएगा। 1 से 16 जुलाई तक भाग्य का साथ आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। भाग्य से रुके हुए काम आपके लिए बन सकते हैं, क्योंकि 1 से 7 जुलाई तक प्रोफेशनल लॉर्ड मरकरी भी सूर्य के साथ रहेंगे। तो 1 से 7 जुलाई तक आपके लिए बुध आदित्य योग का भी निर्माण यहां पर रहेगा। तो ये 1 से 7 जुलाई का समय कुछ परिवर्तन आपके लिए ला-, लेके आ सकता है। चाहे आपके जॉब नए मिल सकते हैं या प्रोफेशन में आपको और कोई ग्रोथ मिल सकता है। जो भाग्य को लेकर के स्पेशली स्थिति है वो आपके लिए ठीक दिख रही है। और जब सूर्य यहां चले जाएंगे अष्टम भाव में भी 17 जुलाई से, तो ऐसा कोई बुरा स्थिति नहीं दिख रहा है, क्योंकि अष्टम में सूर्य आत्मा के कारक होते हैं, तो अष्टम में उनको इतना दोष नहीं लगता या अष्टम में वो इतना अनकंफर्टेबल नहीं होते, तो वहां भी भाग्य को लेकर के स्थिति ठीक दिख रही है अमूमन। लेकिन 16 जुलाई तक भाग्य का साथ थोड़ा सा बेहतर दिख रहा है। उसके बाद देखिए बात करूं आपके मैरिज लाइफ की। बुध आपका मैरिज हाउस का लॉर्ड, और बुध मैरिज हाउस पर किसी भी ग्रह का पाप प्रभाव नहीं है। बुध आपके मैरिज हाउस का लॉर्ड 1 से 7 जुलाई तक यहां रहेगा और फिर 7-8 जुलाई से 24 जुलाई तक आपके अष्टम भाव में रहेगा। थोड़ा सा यहां ध्यान रखिएगा, 8 जुलाई से 24 जुलाई के बीच आप छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा मत होइएगा, आर्गुमेंट से थोड़ा बचकर चलिएगा। मैरिज लाइफ ठीक है, मैरिज लाइफ पर कोई बुरा प्रभाव खासकर मैरिज हाउस पर इस महीने नहीं दिखाई दे रहा। उसके बाद देखिए बात करूं कैरियर प्रोफेशन की, शनि साढ़े साती में करियर प्रोफेशन में आपको जरूर प्रॉब्लम आई, अभी भी हो सकता है प्रॉब्लम हो रही हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सारा प्रॉब्लम शनि से ही हो रहा हो। हो सकता है आपकी कुंडली में बाकी ग्रहों की स्थिति में भी कोई प्रॉब्लम हो या महादशा अंतर्दशा जो चल रही हो उसमें दिक्कत हो, तो एक बार अपनी कुंडली भी जरूर दिखलाइए। सिर्फ शनि पर डिपेंड मत करिएगा कि शनि ही सारी प्रॉब्लम की वजह है, क्योंकि दूसरा प्रॉब्लम भी हो सकता है। कैरियर प्रोफेशन में <clears throat> देखिए शनि आपके वक्री हुए हैं, उसके बाद प्रोफेशन लॉर्ड बुध आपके 1 से 7 जुलाई तक यहां रहेंगे और फिर अष्टम भाव में जाएंगे। प्रोफेशन को लेकर के अमूमन स्थिति ठीक दिख रही है, लेकिन 8 जुलाई से जब बुध अष्टम भाव में जाएंगे थोड़ा सा आप अपने सीनियर से उलझने से बचिएगा। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो कोई भी बड़ा रिस्क लेने से बचिएगा, बड़ा रिस्क ज्यादा मत लीजिएगा और 8 जुलाई से 24 जुलाई तक थोड़ा डिसीजन सोच समझ के लें और अपने सीनियर से अच्छे बनाव बनाकर चलें, आर्गुमेंट्स वगैरह में ना पड़ें। उसके बाद जो स्थिति है वो ठीक दिख रही है, चूंकि शनि वक्री हुए हैं, सेकंड हाउस के रिजल्ट्स को भी थोड़ा लेंगे तो फाइनेंशियल कंडीशन इंप्रूव करने के भी चांस जुलाई के महीने में आपके लिए रहेंगे, क्योंकि साढ़े साती के बाद ये पहली बार वक्री हुए हैं। देखिए साढ़े साती में जो भी प्रॉब्लम आपके लिए हुए हैं, कई लोगों का सवाल है कि साढ़े साती खत्म हुई पर समस्या खत्म नहीं हुई। देखिए साढ़े साती के बाद पहली बार गुरु पावर में, साढ़े साती खत्म हुई लेकिन गुरु राहु का चांडाल योग भी रहा, क्योंकि गुरु आपके लिए योग कारक ग्रह हैं। गुरु 13 डिग्री पर अब आए हैं तो गुरु की स्थिति अभी बेहतर हुई है, शनि भी वक्री हुए हैं तो अपना प्रभाव बढ़ाएं, थोड़ा फाइनेंस कंडीशन आपके इंप्रूव होने के चांस यहां पे शनिदेव बना रहे हैं। तो घबराइए नहीं, थोड़ा सा वक्त अभी दीजिए। ऐसा नहीं है कि साढ़े साती आपके लिए होल लाइफ जाती है। साढ़े साती के इतर भी कुछ चीजें हैं जिसका आपको ध्यान रखना पड़ता है, सभी ग्रहों की स्थिति का भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। उसके साथ साथ जो भी कंडीशंस आपके लाइफ में हैं, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, क्योंकि मैंने आपको बताया कि वक्त बदलता है और वक्त कभी भी बदलता है। किसी का एक गलत डिसीजन आदमी को सही स्थिति में लाकर खड़ा कर, गलत स्थिति में लाके सही स्थिति में लाके खड़ा कर देता है और एक गलत डिसीजन आदमी को गिरा भी देता है। तो कब आपके लिए एक सही डिसीजन हो सकता है ग्रहों की वजह से, ग्रहों के अच्छे प्रभाव की वजह से, और एक सही डिसीजन आपको बहुत ऊपर ले जा सकता है। तो इस चीज को आप समझिएगा। आप भले प्रॉब्लम में हो, परेशानी में हो, लेकिन इस चीज का ध्यान रखें कि चीजें इंप्रूव कभी भी कर सकती हैं, क्योंकि जब ये संसार ही, वर्ल्ड इज सेंसिबल, संसार ही परिवर्तनशील है, तो यहां अच्छा समय और बुरा समय दोनों हमेशा के लिए नहीं टिकता। किसी के भी जीवन को आप उठाकर देख लीजिए, ये सिर्फ साढ़े साती की बात नहीं, आप बड़े से बड़े इंसान की जिंदगी को देखिए, बड़े से बड़े सक्सेसफुल और बड़े से बड़े बिजनेसमैन की जिंदगी को देखिए, उनके जीवन में भी साल, दो साल, पांच साल के लिए प्रॉब्लम आता है। आप उठा के देख लीजिए हिस्ट्री। तो इस चीज से आपको घबराना नहीं है कि साढ़े, ये साढ़े साती का ही चीज नहीं है, ये तो संसार का एक नियम है कि आप ऑलवेज हमेशा अच्छे टाइम को ही हमेशा नहीं देखते और बुरे टाइम को ही हमेशा नहीं देखते। तो थोड़ा धैर्य जरूर रखें। आशा करता हूं कि इन चीजों स्थितियों से आप बहुत जल्द बाहर आएंगे, क्योंकि शनि भी वक्री हुए हैं, गुरु भी अब पावर में आए हैं, ठीक है। तो बाकी ग्रहों की भी स्थिति अपनी कुंडली में देखिएगा। और एक सूचना आपको दे दूं, अगर आप, अ, वीडियोस को अभी देख रहे हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक नया चैनल हमने बनाया है जिस पे हम यूनिक नॉलेज सारे देंगे। जो नॉलेज यहाँ नहीं मिल रहा है या और कहीं चैनल्स पे आपको नहीं मिल रहा है, वो एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड थोड़ा यूनिक नॉलेज, थोड़ा मोटिवेट करने के लिए मोटिवेशनल वीडियोस भी हम आपको उस चैनल पे देंगे। उस चैनल का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में अभी मिल जाएगा, आप उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब वहाँ दिखेगा, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। उस पर 5000 सब्सक्राइबर हो जाएगा तो मैं वीडियो डालना स्टार्ट कर दूंगा, जहां पे कुछ अलग तरह के वीडियोस मैं आपको दूंगा, जो आपके एस्ट्रोलॉजी में यूनिक नॉलेज होगा उसको देने की कोशिश करूंगा और मोटिवेशनल वीडियोस देकर के आपको मोटिवेट करने की कोशिश करूंगा। तो नए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके। आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी हो, लगी हो तो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.